नमस्कार साथियों easy easy life YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। हम पढ़ रहे हैं NCERT class seven historyHmare atit भाग दो, जिसका आज हम चैप्टर नंबर सिक्स नगर व्यापारी और शिल्पीजन पढ़ने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। एक मध्ययुगीन नगर की यात्रा पर आया कोई यात्री उस नगर के बारे में कैसी आकांक्षाएँ रखता होगा? यह इस बात पर निर्भर करता है कि वह नगर किस प्रकार का था। क्या वह एक मंदिर नगर था, एक प्रशासनिक केंद्र, एक वाणिज्यिक शहर, एक पत्तन नगर या किसी अन्य प्रकार का शहर था। क्योंकि पुराने टाइम पर, पुराने समय में या काफ़ी पहले के समय में जो भी नगर हुआ करते थे वो आज की तरह मॉडर्नाइज्ड नहीं थे, तो वो किसी न किसी एक खास वजह से ही जाने जाते थे। चाहे वो मंदिर नगर हो सकता था, चाहे वो कोई पत्तन नगर हो सकता था, चाहे वो व्यापार या वाणिज्य का प्रमुख कोई केंद्र हो सकता था। वस्तुतः कई नगर तो एक साथ अनेक प्रकार के थे। मानो वे प्रशासनिक नगर भी थे, मंदिर नगर भी थे और वाणिज्यिक कार्यकलापों और शिल्प उत्पादन के केंद्र भी थे। और आज जैसे हम लगभग हमारे इस उपमहाद्वीप के सभी अगर बड़े-बड़े नगरों को देखें तो वो हर चीज़ में इंगेज्ड हैं, यानी हर तरह से वहाँ पे प्रशासनिक कार्य भी होते हैं, वहाँ पर मंदिर भी हैं, वहाँ पर वाणिज्यिक कार्य भी होते हैं, वहाँ पर स्थापत्य कलाएँ भी हैं और शिल्प उत्पादन के केंद्र भी वो बन चुके हैं। देखिए मानचित्र एक में हमें दिखाया गया है मध्य और दक्षिण भारत में व्यापार और शिल्पकारी उत्पादन के प्रमुख केंद्र। ये कुछ केंद्र बना बताए गए हैं जो तत्कालीन समय में जो प्रमुख केंद्र हुआ करते थे। जैसे एक है काबुल, काबुल है, पुष्कर, पुष्कर जो आज वर्तमान में अजमेर का ही हिस्सा है, ठीक है, वृंदावन, अजमेर, अहमदाबाद, सोमनाथ, सोमनाथ ये गुजरात वाला क्षेत्र जिसे महमूद गजनी पता नहीं कितनी बार लूट लूट कर अपने यहाँ पर यहाँ की धन संपदा को ले जाता है और अपनी जो राजधानी है गजनी उसका काफ़ी ज़्यादा निर्माण वहाँ पर करवाता है। ये है मुर्शिदाबाद, कलकत्ता, बरार, बीदर, ये गोलकुंडा, मसूलीपट्टनम, हम्पी, सूरत। इस चैप्टर में हम सूरत, हम्पी और मसूलीपट्टनम के बारे में पढ़ने वाले हैं। ये तीनों ही बहुत प्रमुख पत्तन केंद्र रहे हैं। देखिए ये बीजापुर, कमालपुरम, स्वामी मताई, तिरुपति, मद्रास, महाबलीपुरम, कांचीपुरम, है ना, ये सारे जो है प्रमुख प्रमुख केंद्र रहे हैं यहाँ पर उद्योग, व्यापार, वाणिज्य के केंद्र रहे हैं, जिसमें मदुरई है, उरेवर और तंजावुर है, ठीक है। तो ये तंजावुर किसकी राजधानी थी आप मुझे बता सकते हैं। ऐसे में आगे हम इसके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे इन सब के बारे में। ये लक्षद्वीप, हिंद महासागर का ये जो क्षेत्र है ये हमें दिखाई दे रहा है। ये सारे जितने भी जो केंद्र दिखाए गए हैं ये तत्कालीन समय में व्यापार, वाणिज्य, प्रशासनिक केंद्र प्रमुख थे। यहाँ पर आगे देखिए, अध्याय दो में आपने चोल वंश के बारे में पढ़ा था। हम अपनी कल्पना के घोड़े पर सवार होकर चोल राजाओं की राजधानी तंजावुर, अभी हमने कमेंट सेक्शन में सॉरी अभी हमने मैप में देखा था कि तंजावुर जो है वो किसकी राजधानी है, चोल राजाओं की राजधानी है। एक हज़ार पहले के वर्ष में थी। इसकी यात्रा पर चलते हैं। देखिए, इसको शुरू करने से पहले एक और बात बता देते हैं कि साढ़े सात सौ से सत्रह सौ पचास ईस्वी तक का जो समय है, इसको मध्यकाल युग माना जाता है। क्या कहा जाता है इसको? मध्यकाल कहा जाता है। ठीक है, साढ़े सात सौ से सत्रह सौ पचास का जो हिस्सा है इसको भी तीन भागों में बांटा जाता है, जिसे प्रारंभिक मध्यकाल कहा जाता है। ठीक है, फिर है दिल्ली सल्तनत और तीसरा है मुगल काल। ये जो क्षेत्र जो रहा है ये, या ये जो टाइम पीरियड रहा है साढ़े सात सौ से सत्रह सौ पचास ईस्वी का, इसमें बहुत ज़्यादा कोई विकास देखने को नहीं मिलता है। लेकिन इसे, इसीलिए इसे कुछ हद तक रूढ़िवादी समय भी कहा जा सकता है। इस टाइम पे जो प्रथाएं थी या जो जिस तरह की जीवन शैली थी वो रूढ़िवादी थोड़ी दिखाई देती है। और इसके बाद हम देखते हैं कि जो अठारहवीं शताब्दी का जो उत्तरार्ध का समय है वो काफ़ी विकास को लेकर हो जाता है, शुरू हो जाता है, काफ़ी विकसित वो क्षेत्र माना जाता है। आगे देखिए, वर्ष में बारह महीनों चलने वाली कावेरी नदी इस सुंदर नगर के पास बहती है। राजा राजराज चोल द्वारा निर्मित राज राजेश्वर मंदिर की घंटियां बजती हुई सुनाई देती है। देखिए, चोल राजवंश की जो राजधानी है ये कौन सी है? तंजावुर है। और यहाँ पर कौन सी नदी बहती है? कावेरी नदी बहती है। और यहाँ पर राजा राजराज चोल, राजराज चोल जो हैं इन्होंने राज राजेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया था। और हमने पिछले चैप्टर में इसके बारे में पढ़ा भी था कि इसके जो अभिलेख हैं इसमें ये बताया जाता है कि ये एक देवता दूसरे देवता का सम्मान करता है, यानी कि यहाँ के जो राजा थे उस समय के, ये अपने आप को देवता ही समझते थे। और इनके विपरीत जो मुस्लिम शासक थे इन्हें भी कुछ इतिहासकारों में बताते हैं कि इन्हें अल्लाह की परछाई कहा गया है, जबकि ये इस चीज़ को नहीं मानते थे, ये इसमें यकीन नहीं रखते थे। ठीक है, फिर है लोग नगर के वास्तुकार कुंजर मल्लन राजराज पेरुथचन की वास्तुकला की प्रशंसा करते हुए नहीं थकते हैं। अब अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि राजराजेश्वर मंदिर का जो प्रमुख वास्तुकार है वो कौन है, तो ये है कुंजर मल्लन राजराज पेरुथच्चन। ठीक है, ये नाम याद रख सकते हैं। वैसे एग्जाम में इतना डिटेल नहीं पूछा जाता, रीट के हिसाब से तो बिल्कुल भी इतना डिटेल नहीं पूछा जाता, पर फिर भी हमें पता होना चाहिए, क्योंकि जो लोग फर्स्ट ग्रेड की या आर ए एस की, आर आर ए एस की, आई ए एस की, वीडियो की, पटवारी की कोई भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तो उसमें इनका डिटेलिंग पूछा जा सकता है। ठीक है, हमें वास्तुकार का नाम इसलिए पता है क्योंकि उसने गर्व से अपने नाम को मंदिर की दीवार पर उत्कीर्ण किया। मंदिर के भीतर एक विशाल शिवलिंग स्थापित है। राज राजेश्वर मंदिर में किसकी पूजा होती है? तो यहाँ पर एक विशाल शिवलिंग स्थापित है। इसे राजराज चोल के द्वारा बनवाया गया था। यहाँ पर चोल राजवंश की जो राजधानी है तंजावुर, इसमें कौन सी नदी बहती है? कावेरी नदी बहती है। ये दक्षिणतम नदी में आ जाती है। इस मंदिर के अलावा नगर में अनेक राजमहल हैं जिसमें कई मंडप बने हुए हैं। राजा लोग इन मंडपों में अपना दरबार लगाते हैं। यहीं से वे अपने अधीनस्थों के लिए आदेश जारी करते हैं। नगर में सैन्य शिविर भी बने हुए हैं। नगर उन बाजारों की हलचल से भरा हुआ है जहाँ अनाज, मसालों, कपड़ों और आभूषणों की बिक्री हो रही है। तंजावुर और उसके निकटवर्ती नगर उरेयूर में उरे उरेयूर के सालीय बुनकर सालीय बुनकर मंदिर के उत्सव के लिए झंडे झंडियाँ बनाने का कपड़ा, राजा और अभिजात वर्ग के लिए बढ़िया सूती वस्त्र और जनसाधारण के लिए मोटा सूत्री वस्त्र तैयार कर रहे हैं। यहाँ से कुछ दूरी पर स्वामी मलाई में स्थित सतपति अथवा मूर्तकार, अब ये स्वामी मलाई एक जगह का नाम है, स्थपति जिसे मूर्तिकार भी कहा जाता है, उत्तम कांसे की मूर्तियाँ और लंबे सुंदर जटा सुंदर घंटा धातु के दीप बना रहे हैं। <coughs> सॉरी, वापिस देखिए कि यहाँ पर जो स्वामी मलाई क्षेत्र है, यहाँ पर उरैयूर में तंजावुर जो राजधानी है चोल राजवंश की, उसके निकट तक नगर है उरैयूर। यहाँ पर ये सालीय बुनकर हैं जो कपड़े बनाने का काम करते हैं और स्वामी मलाई है या जो क्षेत्र है, यहाँ पर स्थपति स्थपति यानी मूर्तिकार, ये उत्तम किस्म के कांसे की मूर्तियाँ बनाते हैं और लंबे और सुंदर घंटा धातु के दीप ये बना रहे हैं। अब देखते हैं मंदिर नगर और तीर्थ केंद्र। तंजावुर एक मंदिर नगर का उदाहरण भी है। तंजावुर जो है ये एक मंदिर नगर का उदाहरण है। मंदिर नगर नगरीकरण का एक अत्यंत महत्वपूर्ण प्रतिरूप प्रस्तुत करते हैं। नगरीकरण नगरों के विकास की प्रक्रिया है। मंदिर अक्सर समाज और अर्थव्यवस्था दोनों के लिए ही अत्यंत महत्वपूर्ण होते हैं। शासक विभिन्न देवी देवताओं के प्रति अपना भक्ति भाव दर्शाने के लिए मंदिर बनाते थे। वे मंदिरों को भूमि एवं धन अनुदान में देते थे, जिनकी आय से धार्मिक अनुष्ठान विधि विधान से संपन्न किए जाते थे। तीर्थ यात्रियों, पुरोहित पंडितों को भोजन कराया जाता था और पर्वोत्सव मनाए जाते थे। मंदिर के दर्शनार्थी भी दान दक्षिणा दिया करते थे। आज भी हम लगभग हर मंदिर में यही चीज़ें देखते हैं कि जो आसपास के जो लोग मंदिर में दर्शन करने के लिए आते हैं वो किसी न किसी तरह की भेंट चढ़ावा या दान दक्षिणा मंदिरों में ज़रूर देते हैं। इनके बहुत सारे पर्व हैं।
पर्व नहीं ही, नहीं भी हो तो भी दैनिक रूप से कई जो श्रद्धालु है वो आते ही रहते हैं और दान दक्षिणा भी देते हैं। तो पुराने समय में और आजकल के समय में भी आ, लोग जो हैं वो विभिन्न देवी देवताओं के प्रति अपना भक्ति भाव प्रकट करने के लिए दर्शनों के लिए मंदिर बनवाते थे, मंदिरों में आते भी थे, यहाँ पर धार्मिक अनुष्ठान भी किए जाते रहे हैं और तीर्थ यात्रियों, पुरोहित पंडितों को भोजन भी कराया जाता है, पर्वोत्सव भी मनाए जाते हैं। तो ये सब तो हमारे यहाँ अभी भी चलता ही है। अब देखिए, अभी हमने एक वर्ड पढ़ा था ऊपर, घंटा धातु, कांसे की मूर्तियाँ। ये देखिए, ये एक कांसे की मूर्ति है, है ना, कितनी अच्छी मूर्ति बनी हुई है। देखिए, कांसा एक मिश्र धातु होती है। अब इसके बारे में हम पढ़ लेते हैं। कांसा, घंटा धातु और लुप्त मोम तकनीक, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि पहले के टाइम पे जो सांचे वगैरह नहीं होते थे या टेक्नोलॉजी ज़्यादा नहीं थी, लेकिन जितना भी उन्होंने अपने दिमाग को इस्तेमाल करते हुए चीज़ों को बनाना सीखा, उसके हिसाब से इन्होंने कांसा बनाया है। ये एक मिश्र धातु होती है जो तांबे और रांगे, रांगे यानी टिन के मेल से बनती है। घंटा धातु में रांगे का अनुपात किसी भी अन्य किस्म के कांसे से अधिक होता है। यह घंटे जैसी ध्वनि उत्पन्न करती है। चोलकालीन कांस्य मूर्तियाँ, ये जो हम आगे भी पहले हमने देखी हैं, ये लुप्त मोम तकनीक से बनाए जाते थे। ये जो प्रतिमा बनी हुई है अभी हमने ये भी देख रहे हैं। इस प्रविधि के अंतर्गत सर्वप्रथम मोम की एक प्रतिमा बनाई जाती थी। देखो, सबसे पहले इन्होंने एक मोम की मूर्ति बना दी है। इसे चीकनी मिट्टी से पूरी तरह लीप कर सूखने के लिए छोड़ दिया जाता था। ठीक है, इसके ऊपर चिकनी मिट्टी का लेप लगा दिया था, लगा देते थे मोम के ऊपर और वो सूखने के लिए छोड़ दिया जाता था। जब वह पूरी तरह सूख जाती थी तो उसे गर्म किया जाता था, यानी कि उस चिकनी मिट्टी को जिसके अंदर मोम की मूर्ति बनी हुई है, चिकनी मिट्टी के लेप लगी हुई जो मोम की मूर्ति है, पहले उसको धूप में जब सुखा दिया अच्छे से, उसके बाद उसको गर्म करते थे। फिर उसके मिट्टी के आवरण में, क्योंकि मिट्टी का जो खोल बच जाता था, क्योंकि मोम तो अंदर से पिघल गया है, तो मिट्टी का जो आवरण था उसके अंदर एक छोटा सा छेद बनाकर उस छेद के सारे रास्ते सारा पिघला हुआ मोम बाहर निकाल लिया जाता था। फिर चिकनी मिट्टी के खाली सांचे में उसी छेद के रास्ते पिघली हुई धातु भर दी जाती थी। जब वह धातु ठंडी होकर ठोस हो जाती थी तो चिकनी मिट्टी के आवरण को सावधानी पूर्वक हटा दिया जाता था और उसमें से निकली हुई प्रतिमा को साफ करके चमका दिया जाता था। ठीक है। <coughs> देखिए, ये कांसे की मूर्ति है जिसमें कृष्ण को नाग राक्षस कालिया को काबू करते दिखाया गया है। कालिया नाग को काबू किया था कृष्ण जी ने। फिर है, मंदिर के कर्ता धर्ता मंदिर के धन को व्यापार एवं साहूकारी में लगाते थे। अब मंदिर के जो कर्ता धर्ता होते थे, यानी जो मुख्य पुरोहित थे या जो पुजारी थे, वो इस इतने धन को करते क्या थे, तो वो लोग भी देखिए इस धन का इस्तेमाल व्यापार वगैरह में करते थे।
साहूकारी में लगा देते थे। धीरे धीरे समय के साथ साथ बड़ी संख्या में पुरोहित, पुजारी, कामगार, शिल्पी, व्यापारी आदि मंदिर तथा उसके दर्शनार्थियों एवं तीर्थयात्रियों यात्रियों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए मंदिर के आसपास बसते गए। बिल्कुल सही है, क्योंकि बहुत ज़्यादा जब मात्रा में या बहुत ज़्यादा संख्या में जब तीर्थयात्री पहुँचते हैं तो उनकी आवश्यकताएँ भी होती हैं, जैसे उनको खाने के लिए कुछ चाहिए, उनको रहने के लिए कुछ चाहिए, उनको पीने के लिए कुछ चाहिए और कुछ चीज़ें वो खरीदते भी थे। तो धीरे धीरे वो सारी जो ज़रूरत की चीज़ों के उनको रेस्ट करने के लिए, आराम करने के लिए जो जगह चाहिए, वो सारी चीज़ें ज़रूरत के हिसाब से धीरे धीरे बनती गई और वैसे ही वर्ग एक इनसे जुड़ता रहा मंदिरों के आसपास। इस प्रकार मंदिर नगरों का विकास हुआ। इस रीति से मंदिरों के चारों ओर अनेक नगरों का आविर्भाव हुआ, जैसे मध्य प्रदेश में भिल्लन भिल्ल स्वामिन, जिसे भिलसा या विदिशा भी कहा जाता है, और गुजरात में सोमनाथ मंदिर, इन सब का नगरों का आविर्भाव हुआ। कुछ अन्य महत्वपूर्ण मंदिर नगर जैसे तमिलनाडु में कांचीपुरम और मदुरई और आंध्र प्रदेश में तिरुपति है, इनका भी विकास हुआ। फिर देखिए, तीर्थ स्थल भी धीरे धीरे नगरों के रूप में विकसित हो गए थे। तीर्थ स्थल भी धीरे धीरे नगरों के रूप में विकसित हो गए, जैसे वृंदावन यूपी का, तिरुवन्नामलाई ये तमिलनाडु का। ये ऐसे नगरों के दो उदाहरण हैं जो तीर्थ स्थल भी हैं और जो तीर्थ नगर भी बन गए हैं, व्यापारिक दृष्टि से भी नगर बन गए हैं। इसी तरह से अजमेर जो राजस्थान का एक जिला है वर्तमान में, बारहवीं शताब्दी में ये चौहान राजाओं की राजधानी थी और आगे चलकर मुगलों के शासन में यह सूबा मुख्यालय बन गया था। ठीक है, मुगल प्रशासन व्यवस्था में <clears throat> इसे एक सूबा बनाया गया था और इस सारी व्यवस्था को जो प्रशासन को यहाँ के संभालता था उसे सूबेदार कहा जाता था। यह नगर धार्मिक सह अस्तित्व का एक उत्कृष्ट उदाहरण प्रस्तुत करता है, क्योंकि यहाँ पर सूफी संत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती यहाँ पर बारहवीं शताब्दी में बस गए थे। इसको हम अगले चैप्टर में पढ़ेंगे, आठवें चैप्टर में, जब भक्ति काल के बारे में हम पढ़ेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर हो जाएगा वो भी। और उनके दर्शनार्थी एवं श्रद्धालु सभी पंथों मतों के हुआ करते थे। अजमेर के पास ही पुष्कर सरोवर है, यहाँ प्राचीन काल से ही तीर्थयात्री आते रहे हैं। आठवीं शताब्दी से ही उपमहाद्वीप में अनेक छोटे छोटे नगरों का संजाल बिछने लगा। संभवतः उनका प्रादुर्भाव बड़े बड़े गांवों से हुआ। आमतौर पर एक मंडपिका, जिसे बाद में मंडी कहा जाने लगा, यानी कि जो छोटे छोटे जो गांव हैं इनके आसपास कुछ मंडियां हुआ करती थी, मंडपिका कहते थे, जिन्हें हम वर्तमान में मंडी कहते हैं, जहां आसपास के गांव वाले अपनी उपज बेचने के लिए लाते थे। और ऐसी गलियां थी जहां दुकानें और बाजार थे, जिन्हें हट यानी बाद में अपभ्रंश, जिसका हाट हो गया, हाट कहा जाता था।
फिर इसके अलावा भिन्न भिन्न प्रकार के कारीगरों तथा शिल्पियों जैसे कुम्हारों, तेलियों, शक्कर बनाने वालों, ताड़ी बनाने वालों, सुनारों, लोहारों, पत्थर तोड़ने वालों आदि के अलग अलग बाजार होते थे। कुछ व्यापारी तो नगर में स्थायी रूप से बसकर अपना कारोबार करते थे, जबकि कुछ अन्य व्यापारी नगर नगर घूमकर क्रय विक्रय किया करते थे। आसपास और दूर दराज के व्यापारी इन नगरों में इन नगरों में स्थानीय उपज खरीदने और दूरवर्ती स्थानों के उत्पाद जैसे घोड़े, नमक, कपूर, केसर, पान सुपारी और काली मिर्च जैसे मचा मसाले बेचने के लिए आते थे। फिर आगे देखिए, ये एक नगर का बाजार चित्र दिखाया गया है हमें, जहाँ पे लोग जो है वो अपना सामान भी बेच रहे हैं, कुछ गुलाम भी यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, है ना। एक आदमी यहाँ पे एक उसको बैल को भगा रहा है। तो देखिए कितने रिफाइंड तरीके से इसको, अच्छे तरीके से इस पेंटिंग को बनाया गया है। आमतौर पर कोई सामंत जो है, यानी परिवर्ती का, परिवर्ती काल का जो जमींदार था, इन नगरों में इनके आसपास किले बंद, बंदी करके महल बना लेता था। यानी कि पहले जो सामंत हुए हुआ करते थे या जो पहले जमींदार हुआ करते थे, धीरे धीरे सामंत बने और इन्होंने अपने किले बंदी करके महल बना लिए। ऐसे सामंत व्यापारियों, शिल्पकारों और उनके व्यापार की वस्तुओं पर कर लगाते थे। यानी ये जो सामंत व्यक्ति थे, जो इतने प्रभावशाली व्यक्ति थे, ये व्यापारियों, शिल्पकारों और उनके व्यापार की वस्तुओं पर कर लगाते थे। और कभी-कभी इन करों के संग्रहण का अधिकार उन स्थानीय मंदिरों को भी प्रदान कर देते थे। यानी कि हमने जैसे अभी पढ़ा था कि ये जो मंदिर है, ये अपना जो एकत्रित हुआ हुआ धन क्या करते थे, साहूकारों को भी दिया करते थे, व्यापार में लगाया करते थे और इनको यहाँ पर कर संग्राहक भी बना दिया जाता था, जिनका निर्माण स्वयं उनके द्वारा या उनके धनाढ्य व्यापारियों द्वारा कराया गया होता था। ऐसे अधिकारों का उल्लेख अभिलेखों में किया गया है जो आज भी पाए जाते हैं। यानी कि आ, किसी भी मंदिर को कर संग्रह का अधिकार जो दिया गया था उसके बाकायदा अभिलेख लिखे जाते थे, उसके प्रूफ रखे जाते थे। अब यहाँ पर देखिए, लकड़ी पर नक्काशी करता हुआ एक कारीगर। बाजारों पर कर। यह राजस्थान से प्राप्त एक दसवीं शताब्दी के अभिलेख का सारांश है, जिसमें वे शुल्क दिए गए हैं जो मंदिर प्राधिकारियों द्वारा वस्तुओं के रूप में वसूल किए जा सकते हैं। शक्कर और गुड़, रंग, धागा, रुई, नारियल, नमक, सुपारी, मक्खन, तिल के तेल पर और कपड़ों पर कर लगाए जाते थे। इसके अलावा व्यापारियों पर, धातु की चीज़ें बनाने वालों पर, आसवकों पर, तेल, पशु चारे और अनाजों के बोरों पर भी कर लगाए जाते थे। इनमें से कुछ कर तो वस्तु रूप में और कुछ अन्य नकद रूप में वसूले जाते थे। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे लिए कि करों को कैसे वसूला जाता था, कि कुछ कर तो वस, वस्तु रूप में वसूलते थे और कुछ करों को नकद रूप में वसूला जाता था।
बड़े और छोटे व्यापारी। व्यापारी कई प्रकार के हुआ करते थे। इनमें बंजारे लोग भी शामिल थे। बंजारे कौन होते थे? जो घुमक्कड़ जाति होती है, जो एक स्थान पर रहते हैं और दूसरे स्थान पर थोड़े वक्त बाद चले जाते हैं। ये एक ऐसी जगहों से सामान खरीदते हैं जहाँ पर इन्हें सस्ता मिल जाता है और उन जगहों पर जाकर बेचते हैं जहाँ पर वो महँगा बिकता हो। और फिर जिस जगह से इन्हें वापस आना होता था तो वहाँ से भी कुछ ना कुछ चीज़ें ऐसी ये खरीद कर ले आया करते थे बेचने के लिए। आगे देखिए, आगे देखिए, इनका एक मुखिया होता था और वह मुखिया उनकी ओर से आ, कई व्यापारी विशेष रूप से घोड़ों के व्यापारी अपने संग बनाया करते थे, जिनका एक मुखिया होता था और वह मुखिया उनकी ओर से घोड़े खरीदने के इच्छुक योद्धाओं से बातचीत भी करता था। चूँकि व्यापारियों को अनेक राज्यों और जंगलों से होकर गुजरना पड़ता था तो आमतौर पर काफिले बनाकर एक साथ यात्रा करते थे। अपने हितों की रक्षा के लिए इन्होंने व्यापार संघ यानी गिल्ड बनाए थे। ठीक है, जैसे व्यापार संघ बनाए हैं इन्होंने, क्योंकि काफिले में जाना ज़रूरी हो जाता था, अकेला जाता तो कोई उन्हें लूट भी सकता था, कोई उन्हें मार भी सकता था। तो ये संघ बनाकर, एक ग्रुप बनाकर जाते थे जब भी यात्रा पर निकलते थे। कई सारे व्यापारी एकजुट होकर अपना सामान लेकर, अपने घोड़े अगर कोई लेकर जाते थे बेचने के लिए कुछ भी, तो ये गिल्ड बनाया करते थे, व्यापार संघ गिल्ड बनाया करते थे। दक्षिण भारत में आठवीं शताब्दी और परवर्ती काल में अनेक ऐसे संघ थे। उनमें सबसे प्रमुख था मणिग्रामम और नाना देशी। अब ये वर्ड हमें याद रखने हैं कि ये नाना देशी और मणिग्रामम क्या चीज़ है। ये व्यापार संघ थे, ये प्रायद्वीप के भीतर और दक्षिणी पूर्वी एशिया और चीन के साथ भी दूर दूर तक व्यापार करते थे। इनके अलावा चेट्टियार और मारवाड़ी ओसवाल जैसे समूह समुदाय भी थे, जो आगे चलकर देश के प्रधान व्यापारी समूह बन गए। गुजराती व्यापारियों में हिंदू बनिया और मुस्लिम बोहरा दोनों समुदाय शामिल थे। ये दूर दूर तक लाल सागर के बंदरगाहों व फारस की खाड़ी, पूर्वी अफ्रीका, दक्षिणी पूर्वी एशिया और चीन से व्यापार करते थे। वे इन पत्तनों में कपड़े और मसाले बेचते थे और बदले में अफ्रीका से सोना और हाथी दांत और दक्षिणी पूर्वी एशिया से चीन और मसाले, टिन, मिट्टी के नीले बर्तन और चांदी लाते थे। तो देखिए, भारत सोने की चिड़िया ऐसे ही नहीं बना था, क्योंकि अगर यहाँ से बहुतायत में मसाले, कपड़ा, बहुत सारी चीज़ें अगर निर्यात की जाती थी तो वहाँ से उनको बेचने पर जो चीज़ें मिलती थी उसके बदले में वो अफ्रीका से सोना, हाथी दांत ले आते थे, है ना। और दक्षिणी पूर्वी एशिया और चीन से मसाले लाते थे, टिन और मिट्टी के नीले बर्तन और चांदी लाते थे।
पश्चिमी तटों के नगरों में अरबी, फारसी, चीनी, यहूदी, सीरियाई, ईसाई बस गए थे। पश्चिमी तट के नगर जो हमने अभी देखे थे, तंजावुर है, उरैयूर है, तिरु, तिरुपति है, इधर से मसूलीपट्टनम है, ये बहुत सारे जो ये पश्चिमी तट हैं, दक्षिणी पूर्वी और पश्चिमी तट है, यहाँ के नगरों में अरबी, फारसी, चीनी, यहूदी और सीरियाई ईसाई आकर बस गए थे। लाल सागर के बंदरगाहों में बेचे जाने वाले भारतीय मसाले और कपड़े इतालवी, इटालियन पीपल व्यापारियों द्वारा खरीदे जाते थे और वहाँ से वे आगे उन्हें यूरोपीय बाज़ारों में पहुँचाते थे। उनसे व्यापार में बहुत लाभ होता था। उष्णकटिबंधीय जलवायु में उगाए जाने वाले मसाले काली मिर्च, काली मिर्च तो यवन प्रिय कही जाती है, काला सोना भी कहा जाता था इसे, ये बहुत फेमस थी वहाँ पर यूरोपियन देशों में। काली मिर्च, दालचीनी, जायफल और सौंठ ये यूरोपीय व्यंजनों के महत्वपूर्ण अंग बन गए थे और भारतीय सूती कपड़ा बहुत लुभावना था। ये चीज़ें ही यूरोपीय व्यापारियों को भारतीय, भारत तक खींच लाई थी। समय के साथ साथ व्यापार और नगरों का रूप किस प्रकार बदला, इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। अब हम पढ़ते हैं काबुल के बारे में, जो वर्तमान में अफगानिस्तान का हिस्सा है। काबुल अपने पहाड़ी और विषम भूदृश्य के साथ सोलहवीं शताब्दी से राजनीतिक और वाणिज्यिक दृष्टि से महत्वपूर्ण बन गया था। काबुल और कंधार सुप्रसिद्ध रेशम मार्ग से जुड़े हुए थे। रेशम मार्ग कौन सा था? सिल्क रूट जिसे हम कहते हैं, वो कौन सा था? ये चीन से होकर, चीन से लेकर इधर भारत के ये उत्तरी जो क्षेत्र है, उत्तर पश्चिमी, यहाँ से होकर निकलता था, ये ईरान तक जाता था और आगे से आगे यहाँ पर, यहाँ से जो है सिल्क जो है वो बेचा जाता था। क्योंकि बहुत समय तक, यानी कई हज़ार साल तक तो चीन ने इस बात को लीक ही नहीं होने दिया था कि चीन रेशम वहाँ पर कैसे बनाया जाता है। ठीक है, जब ये बहुत ज़्यादा फेमस हो गया था उसके बाद ही इसके बारे में लोगों को ज्ञान हुआ। साथ ही घोड़ों का व्यापार भी मुख्य रूप से इसी मार्ग से होता था। सत्रहवीं शताब्दी में हीरों के सौदागर जो बैप्टिस्टे टेवर्नियर ने अनुमान लगाया था कि काबुल में घोड़ों का व्यापार प्रतिवर्ष तीस तीस हज़ार रुपयों का होता था, जो उन उन दिनों में एक बड़ी भारी रकम समझी जाती थी। काबुल से मेवे, खजूर, गलीचे, रेशमी कपड़े और ताज़े फल ऊँटों पर लाद कर लाए जाते थे और उपमहाद्वीप में और अन्य भागों में बेचे जाते थे। इनके अलावा गुलाम भी बिक्री के लिए लाए जाते थे। तो यहाँ पे ये जो टेवर्नियर हैं, <clears throat> बैप्टिस्ट टेवर्नियर, ये बताते हैं सत्रहवीं शताब्दी में कि काबुल में घोड़ों का जो व्यापार है वो सालाना तीस हज़ार रुपये का होता था और यहाँ से मेवे, खजूर, गलीचे, रेशमी कपड़े और ताज़े फल ऊँटों पर लाद कर लाए जाते थे।
ठीक है? फिर है नगरों में शिल्प। बीदर के शिल्पकार तांबे और चांदी में जड़ाई के काम के लिए इतने अधिक प्रसिद्ध थे कि इस शिल्प का नाम ही बीदरी कला पड़ गया। पांचाल अर्थात विश्वकर्मा समुदाय, जिसमें सुनार, कसेरे, लोहार, राजमिस्त्री और बढ़ई शामिल थे, मंदिरों के निर्माण के लिए आवश्यक थे। इनके अलावा वे राजमहलों, बड़े बड़े भवनों, तालाबों और जलाशयों के निर्माण में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते थे। इसी प्रकार सालियार या कैकोलार, अब ये सालियार और कैकोलार क्या है, ये बुनकर जाती है। ये भी समृद्धिशाली समुदाय बन गए थे और मंदिरों को भारी दान दक्षिणा दिया करते थे। वस्त्र निर्माण से संबंधित कुछ अन्य कार्य थे, जैसे कपास को साफ करना, कातना, रंगना भी स्वतंत्र व्यवसाय बन गए थे, जिनके लिए विशेषज्ञता की आवश्यकता होती थी। ये देखिए, ये जो एक पीतल का मोमबत्ती दान हमें दिखाई दे रहा है, ये भी कितना ज़्यादा इसको डेकोरम किया गया है, कितनी खूबसूरती से इसको बनाया गया है। इसको फोटो को एनलार्ज करके आप देखिए, देखिए कितनी महीन कलाकारी इसके ऊपर की गई है। देखिए कितना खूबसूरत मोमबत्ती दान को बनाया गया है, इसके ऊपर काला आवरण किया गया है। अब देखिए जी, ये है एक शॉल जिसका बॉर्डर देखिए कितना खूबसूरत बना हुआ है, कितने सुंदर सुंदर रंगों का इस्तेमाल किया हुआ है, छोटे छोटे फूलों को बनाया गया है। जैसे आज भी कश्मीर में पश्मीना फेमस है, क्यों? क्योंकि वो दोनों तरफ से बन, अ, बनाया जाता है डिज़ाइनिंग उसका, और दोनों तरफ से ही सीधा होता है पश्मीना। चलिए बात करते हैं शहरों के बदलते हुए भाग्य। कई शताब्दियों के लंबे समय में अहमदाबाद, गुजरात जैसे कुछ नए बड़े व्यापारिक केंद्रों के रूप में विकसित हो गए थे, लेकिन तंजावुर जैसे कुछ अन्य नगर पहले की अपेक्षा विस्तार और महत्व की दृष्टि से सिकुड़ गए। इसी काल में पश्चिम बंगाल में भागीरथी नदी के तट पर मुर्शिदाबाद जो स्थित है, वो रेशमी वस्त्रों के प्रमुख केंद्रों के रूप में उभरा था। अठारहवीं शताब्दी के शुरू में यानी 1704 में जब बंगाल की राजधानी वह बन जाता है, लेकिन इसी शताब्दी के दौरान ही उसका सितारा डूब गया, क्योंकि वहाँ के बुनकर इंग्लैंड की मिलों से बनकर आए सस्ते कपड़े के साथ प्रतियोगिता में टिक नहीं सके थे। अंग्रेज भी तो आ गए थे 1600 में, है ना। चलो आगे देखते हैं हम्पी, मसूलीपट्टनम और सूरत। इस चैप्टर के बारे में जब हमने शुरू में ही पढ़ा था, इन तीन पत्तनों के बारे में हम पढ़ने वाले हैं, हम्पी, मसूलीपट्टनम और सूरत। नज़दीक से एक नज़र। सबसे पहले तो जी हमें हम्पी के एक अहाते की टूटी हुई दीवार से बुर्ज का दृश्य दिखाई दे रहा है। देखिए ये एक पीछे बुर्ज बना हुआ है, बहुत ही पत्थरों से शानदार बनाया गया है इसे। ये कब बनाया गया था उसके बारे में पढ़ते हैं। हम्पी नगर कृष्णा और तुंगभद्रा नदियों की घाटी में स्थित है। यह नगर 1336 में स्थापित विजयनगर साम्राज्य का केंद्र स्थल था।
ठीक है, हम्पी के शानदार खंडहरों से पता चलता है कि उस शहर की किलेबंदी उच्च कोटि की थी। किले की दीवारों के निर्माण में कहीं पे भी गारे चूने जैसी किसी भी जोड़ने वाले मसाले का प्रयोग नहीं किया गया था और शिलाखंडों को आपस में फंसाकर गूंथा गया था। ठीक है, आगे देखिए, एक किलाबंद नगर। एक पुर्तगाली यात्री डोमिंगो पेज ने सोलहवीं शताब्दी में हम्पी नगर का वर्णन किया है। गोवा से आने वाले लोग जिस प्रवेश द्वार से गुजरते हैं, उस द्वार के भीतर राजा ने एक अत्यंत सुदृढ़ प्राचीरबद्ध नगर बसा रखा है, जो दीवारों और बुर्जों से सुरक्षित है। ये दीवारें अन्य नगरों की दीवारों जैसी नहीं है, बल्कि मजबूत राजगिरी का ऐसा नमूना है जो अन्य भागों में बहुत कम देखने को मिलता है। उसके भीतर उसी रीति से बनाए गए भवनों की अत्यंत सुंदर कतारें हैं, जिनकी छतें सपाट और चपटी हैं। अब आगे देखिए, अपने शासनकाल में विजयनगर के शासकों ने जलाशयों और नहरों के निर्माण में काफ़ी रुचि ली। ये है मालदेवी नदी के ऊपर एक पॉइंट सैंतीस किलोमीटर लंबे मिट्टी के बांध अनंत राज सागर जलाशय का निर्माण किया। कृष्णदेव राय ने दो पहाड़ियों के बीच विशाल प्रस्तर बांध का निर्माण विजयनगर के निकट एक विशाल झील के निर्माण के लिए किया, जहां से जल को जल सेतु और नहरों द्वारा बगीचों और खेतों की सिंचाई के लिए पहुंचाया जाता था। अब कहते हैं कि हम्पी की जो वास्तुकला है विशिष्ट विशिष्ट प्रकार की थी। वहाँ के शाही भवनों में <coughs> भव्य मेहराब और गुंबद थे। वहाँ स्तंभों वाले कई विशाल कक्ष थे, जिनमें मूर्तियों को रखने के लिए आले बने हुए थे। यह सुनियोजित बाग बगीचे भी थे, जिसमें कमल और टोडों की आकृति वाले मूर्तिकला के नमूने थे। पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी के अपने समृद्धि काल में हम्पी कोई कई वाणिज्यिक और सांस्कृतिक गतिविधियों से गुंजायमान रहता था। उन दिनों हम्पी के बाजारों में मुस्लिम सौदागरों, चेटियों और पुर्तगालियों जैसे यूरोपीय एजेंटों, व्यापारियों के एजेंटों का जमघट लगा रहता था। नीचे हम्पी के विट्ठल मंदिर का पत्थर का बना हुआ एक रथ दिखाया गया, यानी रथ मंदिर है यहाँ पर। ये देखिए कितना खूबसूरत रथ मंदिर दिखाया गया है। मंदिर सांस्कृतिक गतिविधियों के केंद्र होते थे और देवदासियां विरूपाक्ष यानी कि शिव मंदिर के अनेक स्तंभ वाले विशाल कक्षों में देव प्रतिमा राजा प्रजाजनों के समक्ष नृत्य किया करती थी। ये जो देवदासियां हैं ये बनाई जाती थी पहले लेडीज़ को, जो छोटी बच्चियां हैं उनको देवदासी बना दिया जाता था। तो ये जो विरूपाक्ष यानी शिव मंदिर में जो अनेक स्तंभों वाले विशाल कक्षों वाले जो देव प्रतिमा राजा प्रजाजनों के समक्ष नृत्य किया करती थी।
महानवमी पर्व जो आ, पर्व जो आज दक्षिण में नवरात्रि कहलाता है, उन दिनों हम्पी में एक अत्यंत महत्वपूर्ण पर्व माना जाता था। पुरातत्वविदों ने उस महानवमी मंच को खोज निकाला है जहां अपने राजा अपने अतिथियों का आदर सत्कार, स्वागत सत्कार करता था। यानी कि ये जो नवरात्रि मनाने की जो परंपरा है ये आज की नहीं है, हजारों साल पहले की भी है। दक्षिण में भी इसे मनाया जाता था। वहाँ पर उस समय देवदासियाँ उस एक विशाल शिव मंदिर जो है वहाँ पर उसके अंदर नृत्य किया करती थी प्रजा के सामने भी। फिर अधीनस्थ व्यक्तियों से नजराने उपहार लिया करता था। राजा को जो है उसके अधीनस्थ व्यक्ति होते थे वो उसको उपहार दिया करते थे। वहीं विराजमान होकर राजा नृत्य, संगीत और मल्ल युद्ध के कार्यक्रम भी देखा करता था। ये इंपॉर्टेंट आ जाता है। पंद्रह सौ पैंसठ में दक्कनी सुल्तानों यानी गोलकुंडा, बीजापुर, अहमदनगर, बरार और बीदर के शासकों के हाथों विजयनगर की पराजय के बाद हम्पी का विनाश हो गया। फिर है सूरत पश्चिम का प्रवेश द्वार। अब हम सूरत को देख लेते हैं जो वर्तमान गुजरात का क्षेत्र है। मुगल काल में कैम्बे यानी खंबात की खाड़ी जिसे हम कहते हैं, और कुछ समय के बाद अहमदाबाद के साथ साथ गुजरात में पश्चिमी व्यापार का वाणिज्य केंद्र बन गया था। सूरत होर्मुज की खाड़ी से होकर पश्चिमी एशिया के साथ व्यापार करने के लिए मुख्य द्वार था। सूरत को मक्का का प्रस्थान द्वार भी कहा जाता था क्योंकि बहुत से हज यात्री जहाज से यहीं रवाना, यहीं से रवाना होते थे। सूरत एक सर्वदेशीय नगर था, यानी यहाँ पर सभी जातियों धर्मों के लोग रहते थे। सत्रहवीं शताब्दी में वहाँ पर पुर्तगालियों, डचों, अंग्रेजों के कारखाने और माल गोदाम थे। अंग्रेज इतिहासकार हुए एक ओविंगटन, उन्होंने सोलह सौ नवासी में सूरत बंदरगाह का वर्णन करते हुए लिखा है कि किसी भी एक वक्त पर भिन्न भिन्न देशों के औसतन 100 जहाज इस बंदरगाह पर लंगर डाले खड़े देखे जा सकते थे। सूरत में ऐसी अनेक दुकानें थी जो सूती कपड़ा थोक और फुटकर कीमतों पर बेचती थी। सूरत के वस्त्र अपने सुनहरे गोटा किनारियों जरी के लिए प्रसिद्ध थे। उनके लिए पश्चिमी एशिया, अफ्रीका और यूरोप में बाजार उपलब्ध थे। राज्य ने विश्व के सभी भागों से नगर में आने वाले लोगों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए अनेक विश्राम गृह बनाए थे। यहाँ पर भव्य भवन, असंख्य मनोरंजक स्थल थे। सूरत में काठियावाड़ी सेठों और महाजनों की बड़ी बड़ी साहूकारी कंपनियां थीं। उल्लेखनीय है कि सूरत में से जारी की गई हुंडियों हुंडियों को दूर दूर तक मिस्र में काहिरा, इराक में बसरा और बेल्जियम में एंटवर्प के बाजारों में मान्यता प्राप्त थी। देखिए, काहिरा जो मिस्र का क्षेत्र है, बसरा जो इराक में है और बेल्जियम में एंटवर्प, एंटवर्प यानी जो बेल्जियम का जो क्षेत्र है, यहाँ के बाजारों में भी सूरत की बनाई, सूरत की ओर से जारी की गई हुंडियाँ जो हैं इनको आ, मान्यता प्राप्त थी। अब हुंडी क्या चीज़ है? हुंडी एक ऐसा दस्तावेज होता है जिसमें एक व्यक्ति द्वारा जमा कराई गई रकम दर्ज रहती है। हुंडी को कहीं अन्यत्र प्रस्तुत करके जमा राशि प्राप्त की जा सकती है। देखिए, अगर किसी एक जगह की हुंडी के ऊपर, जैसे आजकल ये जो वेस्टर्न यूनियन मनी ट्रांसफ़र वाले हैं, कुछ कुछ वैसा ही है कि मनी को ट्रांसफ़र किया जा सकता था। अगर यहाँ पर कोई व्यक्ति जमा राशि करवा, राशि जमा करवा देता है और हुंडी जारी कर दी जाती है उसके नाम पर, तो उसको किसी भी और देश में जहाँ पर उसके बाज़ार में उसको मान्यता प्राप्त है, वहाँ पर जाकर उसको अगर दे दिया जाता है हुंडी को और उसके बदले में वहाँ की करेंसी ली जा सकती थी व्यापार के उद्देश्य से। किंतु सत्रहवीं शताब्दी के अंतिम वर्षों में सूरत का भी अधपतन प्रारंभ हो गया। इसके कई कारण थे। मुगल साम्राज्य मुगल साम्राज्य के पतन के कारण बाजारों में तथा उत्पादकता की हानि, पुर्तगालियों तथा समुद्री मार्गों पर नियंत्रण और बम्बई, जो वर्तमान मुंबई है, उससे प्रतिस्पर्धा, जहाँ सोलह सौ अड़सठ में अंग्रेज ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना मुख्यालय स्थापित कर लिया था। आज सूरत एक महत्वपूर्ण वाणिज्यिक केंद्र है। जोखिम भरा दौर मसूलीपट्टनम के लिए चुनौती। अब बात करते हैं मसूलीपट्टनम, जिसे मछलीपट्टनम भी कहा जाता है। ये ये जो नगर है ये कृष्णा नदी के डेल्टा पर स्थित है। सत्रहवीं शताब्दी में यहाँ पर भिन्न भिन्न प्रकार की गतिविधियाँ होती थी। हॉलैंड और इंग्लैंड हॉलैंड और इंग्लैंड दोनों देशों की ईस्ट इंडिया कंपनियों ने मसूलीपट्टनम पर नियंत्रण का प्राप्त करने का प्रयत्न किया था, क्योंकि तब तक वह आंध्र तट का सबसे महत्वपूर्ण पत्तन बन गया था। मसूलीपट्टनम का किला हॉलैंड वासियों ने बनाया था। ये इंपॉर्टेंट आ जाता है कि हॉलैंड और इंग्लैंड दोनों ने ही मसूलीपट्टनम पर अधिकार प्राप्त करने की कोशिश की थी और मसूलीपट्टनम का जो किला है वो किसके द्वारा बनाया गया था? हॉलैंड वासियों के द्वारा बनाया गया था। अब देखिए मछुआरों का एक गरीब नगर, ठीक है। अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी के एक गुमाश्ते, गुमाश्ते क्या होता है? यूरोपीय ट्रेडिंग कंपनी की ट्रेडिंग कंपनी की व्यापारिक गतिविधियों के प्रभारी अधिकारी, ठीक है। यूरोपीय ट्रेडिंग कंपनी के व्यापारिक गतिविधियों के प्रभारी अधिकारी जो उन्हें गुमाश्ते कहा जाता था। ये जो एक गुमाश्ते यानी जो अधिकारी हैं, प्रभारी अधिकारी हैं, विलियम मैथवर्ल्ड, ये 1620 ईस्वी में मसूलीपट्टनम का वर्णन करते हैं। यह गोलकुंडा का एक महत्वपूर्ण पत्तन है। यहाँ परम पूज्य ईस्ट इंडिया कंपनी अपना एजेंट रखती है। यह एक छोटा नगर है पर घना बसा हुआ है, बिना किसी चार दीवारी के और खराब तरीके से बना हुआ, और न ही यह अच्छी जगह न ही यही यह अच्छी जगह स्थित है। इसके सभी जल स्रोत खारे पानी के हैं। पहले यह एक गरीब मछुआरा नगर था। आगे चलकर यहाँ जहाज़ों के लिए लंगर डालने की सुविधा हो गई, जिससे व्यापारी लोग यहाँ रहने लगे। और चूँकि हमारे तथा हॉलैंड के निवासी यहाँ इस तट पर आते जाते रहते हैं, यहाँ उनके निवास की व्यवस्था यहाँ पर की गई है।
गोलकुंडा के कुतुब शाही शासकों ने कपड़ा, कपड़ों, मसालों और अन्य चीज़ों की बिक्री पर शाही एकाधिकार लागू किया, जिससे कि वहाँ का व्यापार पूरी तरह से ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों में ना चला जाए। विभिन्न व्यापारी समूहों, गोलकुंडा के कुलीन वर्गों, फारसी सौदागरों, तेलुगु कॉमटी चेट्टियार और यूरोपीय व्यापारियों ने नगर को घनी आबादी वाला और समृद्धिशाली बना दिया। जब मुगलों ने गोलकुंडा तक अपनी शक्ति बढ़ा ली थी तो उनके प्रतिनिधि सूबेदार मीर जुमला ने, जो कि स्वयं एक सौदागर था, हॉलैंड वासियों और अंग्रेज़ों को आपस में भिड़ाना शुरू कर दिया था। सोलह सौ छियासी सतासी में मुगल बादशाह औरंगज़ेब ने गोलकुंडा को मुगल साम्राज्य में मिला लिया था। ठीक है, सोलह सौ छियासी सतासी में औरंगज़ेब ने मीर जुमला ने, मीर जुमला जो इसका प्रतिनिधि सूबेदार था, यहाँ पर इसको अधिकार में ले लिया था और इसको मुगल साम्राज्य में मिला लिया था। अब यूरोपीय कंपनियों के सामने नए विकल्प ढूँढने की समस्या आ गई। कंपनी की नई नीति के अंतर्गत केवल इतना पर्याप्त नहीं था कि पत्तन भीतरी प्रदेश के उत्पादन केंद्रों के साथ संबंध बनाए रखे, बल्कि इस बात की भी आवश्यकता महसूस की गई कि कंपनी के नए केंद्र के एक साथ राजनीतिक, प्रशासनिक और वाणिज्यिक भूमिकाएँ भी अदा करें। जब कंपनी के व्यापारी बम्बई, वर्तमान मुंबई, कलकत्ता, वर्तमान कोलकाता और मद्रास, वर्तमान चेन्नई चले गए, तब मसूलीपट्टनम अपने व्यापार और समृद्धि दोनों ही खो बैठा। यानी कि जब ईस्ट इंडिया कंपनी का जो फैलाव था, ये बम्बई, कलकत्ता और मद्रास तक पहुँच गया, तब मसूलीपट्टनम के साथ इनका जो व्यापार, व्यापारिक इंपॉर्टेंस थी वो धीरे धीरे खत्म हो गई और 18वीं शताब्दी के दौरान इसका अधोपतन हो गया और आज यह एक छोटे से जीर्ण शीर्ण नगर के अलावा कुछ भी इम्पोर्टेंस नहीं रखता। <clears throat> नए नगर और व्यापारी। सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी में यूरोप के देश व्यापारिक उद्देश्यों से मसालों और कपड़ों की तलाश में लगे हुए थे, जो यूरोप और पश्चिमी एशिया दोनों जगह लोकप्रिय हो गए थे। अंग्रेज, हॉलैंड वासियों और फ्रांसीसियों ने पूर्व में अपनी वाणिज्यिक गतिविधियों का विस्तार करने के लिए अपनी अपनी ईस्ट इंडिया कंपनी बनाई। प्रारंभ में तो मुल्ला अब्दुल अब्दुल गफूर और वीरजी वोरा जैसे कुछ बड़े भारतीयों ने, जिनके पास बड़ी संख्या में जहाज थे, उनका मुकाबला किया। तो अब ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि भारत की तरफ से कौन से ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने अपने जहाज़ों के साथ इनका मुकाबला किया, तो ये थे मुल्ला अब्दुल गफूर और वीरजी वोरा। किंतु यूरोपीय कंपनियों ने समुद्री व्यापार पर अपना नियंत्रण स्थापित करने के लिए अपनी नौ शक्ति का प्रयोग किया और भारतीय व्यापारियों को अपने एजेंट के रूप में कार्य करने के लिए मजबूर कर दिया। अंततः अंग्रेज उपमहाद्वीप में सर्वाधिक सफल वाणिज्यिक एवं राजनीतिक शक्ति के रूप में उभरकर स्थापित हो गए। वस्त्रों जैसी वस्तुओं की मांग में तेजी आ जाने से अधिकाधिक लोगों ने कताई, बुनाई, धुलाई, रंगाई इसका धंधा अपना लिया। इससे इन शिल्पों का विस्तार हुआ। भारतीय वस्त्रों के रंग रूप और डिजाइन अधिकाधिक एक मिनट। भारतीय वस्त्रों के रंग रूप और डिज़ाइन अधिकाधिक परिष्कृत होते गए, किंतु इस काल में शिल्पकारों की स्वतंत्रता घटने लगी। शिल्पीजन पेशगी की प्रणाली पर कर, काम करने लगे, जिसका अर्थ ये था कि उन्हें उन्होंने जिन यूरोपीय एजेंटों से पहले ही पेशगी ले ली थी उन्हीं के लिए उन्हें कपड़ा बुनना होता था। अब इन बुनकरों को अपना कपड़ा या बुनाई के नमूने बेचने की स्वतंत्रता नहीं थी। उन्हें तो कंपनी के एजेंटों द्वारा निर्धारित डिज़ाइन के कपड़े उन्हीं की मांग के अनुसार बनाने पड़ते थे। ये चीज़ अब यहाँ पर बहुत डिफ़िकल्ट होती जाएगी कि यहाँ के बुनकरों को अपनी मर्ज़ी नहीं करने दी जा रही थी कि वो किसी को भी अपना कपड़ा बेच सकें, अपने डिज़ाइन बेच सकें। कंपनी इनको ऑर्डर देती थी और उनको उतना ही कपड़ा उतनी मात्रा में और उतना ही उसका जो डिज़ाइन है वो फिक्स करना पड़ता था। अठारहवीं शताब्दी में बम्बई, कलकत्ता और मद्रास जैसे नगरों का उदय हुआ जो आज प्रमुख महानगर हैं। शिल्प और वाणिज्य में बड़े बड़े परिवर्तन आए, जैसे बुनकर, कारीगर, सौदागरी सौदागर यूरोपीय कंपनियों द्वारा बनाए गए इन नगरों में स्थापित ब्लैक टाउन्स में स्था, स्थानांतरित हो गए। <clears throat> अब ब्लैक टाउन्स क्या है? ब्लैक टाउन्स यानी देशी व्यापारियों और शिल्पकारों को इन ब्लैक टाउन्स में सीमित कर दिया गया, जबकि गोरे शासकों ने मद्रास में फोर्ट सेंट जॉर्ज और कलकत्ता में फोर्ट सेंट विलियम की शानदार कोठियों में अपने आवास बना लिए। अठारहवीं शताब्दी में शिल्प कलाओं और वाणिज्य की कहानी हम अगले आ, क्लास में पढ़ेंगे। आगे देखिए, प्रारंभिक 19वीं शताब्दी में बम्बई की एक सड़क को दिखाया गया है। देखिए कहाँ कैसे इन यहाँ पर एक कोठियाँ सी स्थापित कर ली गई हैं जहाँ पर अंग्रेज़ हैं और कैसे वहाँ के शासक वर्ग और मजदूर वर्ग रह रहे हैं। फिर है वास्को डी गामा और क्रिस्टोफर कोलंबस। पंद्रहवीं शताब्दी में यूरोपीय नाविकों द्वारा समुद्र मार्ग खोजने के अभूतपूर्व कार्य किए गए। उनमें से अनेक नाविक भारतीय उपमहाद्वीप का मार्ग खोजने और मसाले प्राप्त करने की इच्छा से प्रेरित थे। पुर्तगाली नाविक वास्को डी गामा अटलांटिक महासागर के साथ यात्रा करते हुए केप ऑफ गुड होप से निकलकर, कहाँ से आया था ये वास्को डी गामा? पुर्तगाली नाविक था ये, और अटलांटिक महासागर के साथ साथ यात्रा करते हुए केप ऑफ गुड होप से निकलकर हिंद महासागर को पार करके भारत पहुंचा था। उसने अपनी पहली यात्रा को पूरा करने में एक वर्ष से भी अधिक समय लगाया। चौदह सौ अट्ठानवे में वह कालीकट पहुंचा और अगले वर्ष पुर्तगाल की राजधानी लिस्बन लौट गया था। <clears throat> इस समुद्री यात्रा के दौरान उसके चार में से दो जहाज़ नष्ट हो गए और 170 यात्रियों में से केवल चौपन ही जीवित बचे। इन प्रत्यक्ष खतरों के बावजूद जो मार्ग खोले या खोजे गए, वे अत्यंत लाभकारी सिद्ध हुए। उसके बाद तो अंग्रेज़, हॉलैंडवासी, फ्रांसीसी नाविकों ने भी उसका अनुकरण शुरू कर दिया था। भारत पहुँचने के लिए समुद्री मार्गों की खोज का एक अन्य सुपरिणाम निकला, जिसकी किसी को आशा नहीं थी। एक इटलीवासी क्रिस्टोफर कोलंबस ने भारत पहुँचने का मार्ग खोजने के लिए अटलांटिक महासागर को पार करके पश्चिम की ओर यात्रा करने का निश्चय किया था। <clears throat> उसका सोचना था <coughs> सॉरी उसका सोचना था कि चूँकि पृथ्वी गोल है, इसलिए वह पश्चिम की ओर से भी भारत पहुँच सकता है। चौदह सौ बानवे में वह वेस्ट इंडीज़ के तट पर पहुँचा। वेस्ट इंडीज़ का नाम इसी भ्रांति के कारण पड़ा है। उसके पीछे स्पेन और पुर्तगाल के नाविक और विजेता भी वहाँ आते रहे और उन्होंने मध्य और दक्षिणी अमेरिका के बड़े बड़े भागों को अपने कब्जे में कर लिया। अक्सर उन प्रदेशों की पहले वाली बस्तियों को नष्ट कर दिया गया। तो आगे इसके क्वेश्चंस ही हैं, बहुत इजी से हैं। हम आज का चैप्टर यहीं पर हमारा समाप्त होता है। तो चैनल के साथ Easy Easy Life के साथ जुड़े रहिए। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अपना फीडबैक प्लीज़ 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 हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर दिया करें और अपनी तैयारी को बेहतरीन बनाइए। एनसीईआरटी किताबें, आरबीएससी की किताबों को पढ़ते रहिए। अपनी तैयारी के बेस को इसी तरह से बनाते रहिए। चैनल के साथ जल्द ही हम एक नई वीडियोस के साथ आपके साथ रूबरू होंगे। तो आज के लिए इतना ही। हार्दिक धन्यवाद, आभार।